जो लोग मेरे इस चैनल पर नए हैं या फिर मेरा ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं, वो मेरा YouTube channel Political Tamasha with dr arshi को सब्सक्राइब करके वहाँ पे लगी बेल आइकॉन को ज़रूर दबा दें ताकि आपको हमारे आने वाले हर वीडियो की अपडेट्स मिलती रहे। और दोस्तों, अगर आपको हमारा काम पसंद आता है, हमारे वीडियोस पसंद आते हैं, तो W W W dot Patreon dot com slash D R Arshi Khan पर जाकर डोनेट करके आप हमारे काम को सपोर्ट कर सकते हैं। तो चलिए आज के सियासी तमाशे के सफ़र को शुरू करते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने mohammad zubair को उत्तर प्रदेश में दर्ज छह मामलों में जमानत देने के साथ ही उनके ट्वीट करने पर रोक लगाने से इनकार कर दिया है। दरअसल उत्तर प्रदेश सरकार की तरफ से पेश हुई additional advocate general Garima Prasad ने कोर्ट से दरख्वास्त करी थी कि कम से कम ये शर्त रखी जाए कि वो ट्वीट ना करें, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने उनके इस दरख्वास्त को मानने से इनकार कर दिया है। तो आपको बता दूं कि जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ की अगुवाई वाली बेंच ने mohammad zubair को फौरन रिहा करने का हुक्म दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने अपने ऑर्डर में कहा है कि ये अच्छा होगा कि सभी एफआईआर को एक साथ लाकर एक एजेंसी से जांच कराई जाए। अगर बाद में और भी एफआईआर दर्ज होती है तो उनकी जांच भी साथ में ही होगी। कोर्ट ने तिहाड़ जेल के सुप्रिंटेंडेंट को आज शाम छह बजे तक mohammad zubair को रिहा करने का ऑर्डर दिया है। समझने वाली अहम बात यह है कि उत्तर प्रदेश सरकार की तरफ से पेश हुई एएजी गरिमा प्रसाद ने सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई के दौरान कहा कि mohammad zubair से कहा जाए कि वो ट्वीट ना करें, तो इस पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि एक पत्रकार को लिखने से कैसे रोका जा सकता है।
जस्टिस चंद्रचूड़ ने कहा कि ये कुछ ऐसा है जैसे एक वकील से कहा जाए कि वो बहस ना करे। हम एक पत्रकार को ये कैसे कह सकते हैं कि वो लिखे नहीं? तो इस पर गरिमा प्रसाद ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट की वेकेशन ब्रांच ने 8 जुलाई को सीतापुर मामले में जमानत देते हुए ट्वीट ना करने की शर्त रखी थी। इस पर जस्टिस चंद्रचूड़ ने कहा कि अगर ज़ुबैर कोई ऑब्जेक्शनेबल ट्वीट करते हैं तो वो इसके लिए जवाबदेह होंगे। सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा कि आवाज उठाने के लिए किसी के खिलाफ पहले से ही कार्रवाई कैसे करी जा सकती है। तो दोस्तों, मुल्क में अजीब सा तमाशा चल रहा है। संसद चल रही है, लेकिन सरकार के पास भयानक महंगाई का कोई माकूल जवाब नहीं है। कल तक कांग्रेस की यूपीए सरकार को पानी पी पी कर गाली देने वाली modi सरकार अब अपने हर गलत फैसले पर उन्हीं की तरफ निशाना साध देती है। फाइनेंस मिनिस्टर ने यूपीए सरकार के दौरान आटा दाल पर लिए गए वैट की लिस्ट जारी करी, लेकिन ये नहीं बताया कि 1 जुलाई 2017 को इन सबसे आजादी का ढोल पीट कर सत्ता में बैठी उनकी सरकार को दोबारा आर्थिक गुलामी यानी इकोनॉमिक स्लेवरी का दौर लाने की जहमत क्यों उठानी पड़ी। साफ है कि भारत सरकार कंगाल हो चुकी है। बीते सात साल में 11 लाख करोड़ के लोन कॉरपोरेट्स के माफ करे जा चुके हैं। ये अगर तिजोरी में होते तो आज आटा दाल पर जीएसटी की नौबत ना आती। ऐसा क्यों नहीं हुआ? इसका जवाब तो प्रधानमंत्री के पास है। मामला उनके दो दोस्तों से जुड़ा हुआ है, लेकिन जवाब कोई नहीं मांग रहा है। सिर्फ जीएसटी से सरकार टिकी रहेगी। 1.46 लाख करोड़ से भी ज्यादा टैक्स आएगा, क्योंकि गरीब मिडिल क्लास के रोजमर्रा के इस्तेमाल से जुड़ी हर चीज पर अब जीएसटी लगा हुआ है। लेकिन 1 जुलाई 2017 को जिस फाइनेंशियल आजादी के ऐलान के साथ जीएसटी लागू करी गई थी, उसमें कफन के कपड़े और दफन के प्रोसीजर्स पर भी टैक्स लगेगा। ये आवाम को शायद नहीं पता था। आवाम के पीठ पर जीएसटी का चाबुक तगड़ा पड़ा है। चावल के दाम 35% यानी 35% बढ़े हैं। जो नौकरी पेशा लोग पैक्ड और ब्रांडेड अनाज लेते थे वो अब खुला अनाज लेंगे, यानी पहले से बेहाल। एफएमसीजी पर एक और चाबुक पड़ने वाला है। दिल्ली से मिलने वाली जीएसटी और महाराष्ट्र में जीएसटी से होने वाली इनकम में चार गुने का फर्क है। बिहार से लेकर छह गरीब स्टेट्स की कुल जीएसटी का कलेक्शन अकेले महाराष्ट्र निकालता है, जहां अब बागियों की सरकार है। इस कंगाली भरे दौर में जबकि साहेब की सरकार उन्हीं तबके से टैक्स वसूल रही है जिन्होंने उन्हें वोट दिए, इसी बिलो मिडिल क्लास लोगों के आंगन में मुफलिसी का सन्नाटा पसरा हुआ है। स्कूल की फीस, कॉपी, किताब, पेंसिल, शार्पनर और बस का किराया तक सब कुछ महंगा हो चुका है।
इस बीच रुपए के 80 पार हो जाने के बाद तेल कंपनियों का घाटा और बढ़ा है। बढ़ी हुई जीएसटी से भी भरपाई मुमकिन नहीं है। बैंकों को बेचने की तैयारी जोरों पर है, लेकिन उससे पहले तगड़ी लोन माफ होगी, यानी आपकी और पूंजी डूब जाएगी। मुल्क के फॉरेन मिनिस्टर श्रीलंका पर प्रेजेंटेशन दे रहे हैं, भारत के हालात पर प्रेजेंटेशन कौन देगा कुछ नहीं पता। कोई एक शख्स नहीं है जो जवाब मांगे कि वेल्थ टैक्स, कॉरपोरेट टैक्स में कटौती कब तक जारी रहेगी। दरअसल सबके अपने ही एजेंडे हैं। भर पेट लोगों से व्हाट्सएप ज्ञान मिल रहा है, पर हकीकत यह है कि वक्त तेजी से फिसल रहा है। विदेशी कर्ज अदायगी की मियाद पास आ रही है। कोई नहीं सोच पा रहा है कि तब क्या होगा जब बचा हुआ करीब 300 बिलियन का फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व दो महीने का भी इंपोर्ट बिल भरने के लायक नहीं रहेगा। उसका सीधा असर आपके किचन में तेल, अनाज और बाकी ज़रूरी सामानों पर पड़ेगा। लीटर तेल 400 से ज़्यादा का हो तो ज़िंदगी कितनी दुश्वार होती है, ये श्रीलंकाइयों से पूछिए। ना ही लुलु मॉल पर किया गया तमाशा काम आएगा और ना ही ज़ुबैर की गिरफ्तारी का। हाँ, इस देश के लिए दुआ और नमाज ज़रूर काम आ सकती है, क्योंकि जुल्म का विरोध अब मुल्क की आवाम के बस में नहीं है। इसीलिए मैंने शुरू में ही mohammad zubair का जिक्र किया है। जरा सोचिए, बीते 20 जून को दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने mohammad zubair के खिलाफ एफआईआर दर्ज करी थी। उन पर यह एफआईआर 2018 में central board film certification CBFC से हरी झंडी मिली 1983 की फिल्म किसी से ना कहना की एक तस्वीर पोस्ट करने के मामले में हुई थी। उसमें दिखाया गया कि हनीमून होटल का नाम बदलकर हनुमान होटल कर दिया गया है। इस तस्वीर को लेकर ही हनुमान भक्त नाम के एक ट्विटर यूजर ने शिकायत करी थी और कहा कि उनकी धार्मिक भावनाएं आहत हुई हैं। ज़ुबैर ने इस तस्वीर को पोस्ट करते हुए लिखा था, 2014 से पहले हनीमून होटल, 2014 के बाद हनुमान होटल। 2014 में नरेंद्र modi प्रधानमंत्री बने थे, इसीलिए कहा जा रहा है कि mohammad zubair ने इस तस्वीर के जरिए पीएम modi पर तंज किया था। mohammad zubair की वकील वृंदा ग्रोवर ने कोर्ट में सवाल उठाते हुए कहा कि पुलिस कैसे जादुई तरीके से इस खास ट्वीट के बेस पर mohammad zubair के 4 साल पुराने ट्वीट के लिए गिरफ्तार कर सकती है। इस मामले में ज़ुबैर को पहले ही जमानत मिल गई थी, लेकिन बाद में उत्तर प्रदेश में mohammad zubair के खिलाफ 6 एफआईआर दर्ज करे गए थे। खैर, अब तो सुप्रीम कोर्ट ने भी इन छह मामलों में अंतरिम जमानत दे दी है। अहम बात यह है कि इससे पहले बीजेपी की फॉर्मर स्पोक्सपर्सन नूपुर शर्मा की पैगंबर मोहम्मद पर कंट्रोवर्शियल टिप्पणी के चलते modi सरकार को डिप्लोमेटिक लेवल पर बहुत मुश्किलों का सामना करना पड़ा था और इन सब के लिए जिम्मेदार थे mohammad zubair.
मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, सत्यमेव जयते, अल्लाह हाफिज। दोस्तों, हमारा पूरा वीडियो और दूसरे और वीडियोस देखने के लिए हमारा YouTube channel Political Tamasha with dr.arshi को सब्सक्राइब करके वहां पे लगी बेल आइकॉन को ज़रूर दबा दें ताकि आपको हमारे आने वाले हर वीडियो की अपडेट्स मिलती रहे। और दोस्तों, अगर आपको हमारा काम पसंद आता है, हमारे वीडियोस पसंद आते हैं, तो www.patreon.com/drarshikhan पर जाकर डोनेट करके आप हमारे काम को सपोर्ट कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर करना हरगिज़ नहीं भूलें। आप हमें फॉलो भी कर सकते हैं हमारे ट्विटर, इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज पर। मेरा ट्विटर हैंडल है at the rate of Arshi Aziz Khan. Thank you. मिलते हैं अगले वीडियो में।